नमस्कार दोस्तों, मैं hindi guru अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज एक बड़ी न्यूज़ के साथ मैं आपके साथ हूं। देखिए यहां पर ऊपर लिखा हुआ है कि टेट अक्टूबर में होने वाला है आपका और शिक्षक भर्ती भी आपकी अगले वर्ष होगी। और यहां पर ये जो आपके लिए पूरी न्यूज़ है इसको पढ़ना भी आपके लिए ज़रूरी है। इसको आप अच्छे से पढ़ लें और समझ लीजिए कि कब आपका पेपर होने वाला है, कब आपके लिए आवेदन लिया जाएगा, सभी कुछ इसमें लिखा हुआ है। देखिए, राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट 2019 का आयोजन अक्टूबर के अंत में कराए जाने की तैयारी शुरू हो गई है और वहीं पे आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षा अगले वर्ष की प्रथम तिमाही तक कराने जाने पे विचार भी किया जा रहा है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव ने शासन को टेट के लिए जल्द ही बैठक आयोजित का प्रस्ताव दिया है और यहाँ पर लिखा हुआ है कि टेट 2019 के लिए सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे, यानी सितंबर में या उससे पहले ही आपके लिए आवेदन जो है ओपन कर दिया जाएगा और सितंबर तक ही आपका आवेदन होना है। आवेदन होने के बाद दिसंबर तक इसने ये भी बता दिया है कि आपका परिणाम भी वो जारी कर देंगे। और इसके बाद जो है यहाँ इन्होंने बताया है कि जो आपका टीचर की परीक्षा यानी टीचर के लिए जो सुपर टेट आपके लिए होता है वो आपका कब होगा, अगले वर्ष यानी 2020 में तिमाही यानी मार्च तक आप कह सकते हैं यहाँ तक होने की संभावना आपकी बनती हुई नज़र आ रही है। साथ ही साथ आपको एक बात और बता दें दोस्तों कि अब की बार जो है टेट में जो क्वेश्चन पेपर आपके लिए आने वाला है उसमें जो क्वेश्चंस होंगे उनमें बदलाव की भी, भी तैयारी है, यानी पैटर्न में चेंजेस आपको देखने को मिल सकता है। मैंने बहुत सारे अभी तक जो है आपके लिए UPTET से रिगार्डिंग जो है प्रैक्टिस सेट अपलोड किए हैं Hindi और EVS के, उसको भी मैंने कोशिश की है कि आपको कुछ उसी पैटर्न पे लेकर के जो है बनाया जाए। तो आगे भी इस समय मैं आपको जो है कोई प्रैक्टिस सेट नहीं दे रहा हूँ, लेकिन आगे भी मैं आपके लिए फिर से प्रैक्टिस सेट जल्दी लाने वाला हूँ। उसके लिए नोटिफिकेशन आप तक फिर से पहुँच जाएगा और उम्मीद करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे साथ जुड़ करके उस नए पैटर्न पे आने वाले प्रश्न पत्र को सॉल्व करने की प्रैक्टिस करेंगे। तो दोस्तों मैं समझता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे और ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अपने दोस्तों तक भी इसको शेयर करें, ठीक है। और साथ ही साथ जो वीडियो के साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर ले, ताकि जैसे ही मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो thank you for watching, जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।